मैं कभी कभी सोचता हूँ कि यह सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा। क्या यह मेरे स्ट्रोक का कारण बन जाएगा, जो मुझे अपने परिवार पर बोझ बना देगा? क्या ये मेरे फेफड़ों के कैंसर का कारण बन जाएगा? क्या ये मुझे मुंह के कैंसर या हृदय रोग या एम्फिसीमा के करीब लाएगा? अगली बार जब आप सिगरेट या बीड़ी पीने की सोचें तो खुद से पूछें, ये सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा? तंबाकू आज ही छोड़ें। सहायता के लिए एक आठ शून्य शून्य एक एक दो तीन पाँच छह पर कॉल करें या मिस्ड कॉल दें शून्य एक एक दो दो नौ शून्य एक सात शून्य एक पर।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे इस youtube channel पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में रिव्यू करेंगे हिंदी भाषा में बनी एक और सुपरहिट फिल्म को। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में रिव्यू करेंगे सीमित अमीना द्वारा निर्देशित 10 अगस्त 2007 में रिलीज हुई सुपरस्टार किंग खान यानी Shah Rukh Khan सर की फिल्म चक दे इंडिया मूवी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में रिव्यू करेंगे Chakde India movie movie review और इस मूवी से जुड़े ऐसे रोमांटिक फैक्ट जो शायद आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों, अब आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूले। दोस्तों चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बात करें चक दे इंडिया मूवी का डायरेक्टर सीमित अमीना ने इस फिल्म का डायरेक्ट किए थे और वही इस फिल्म का लिखित जयदीप, जयदीप साहनी ने इस फिल्म का लिखे थे। फिल्म का प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा ने किया था और फिल्म में Shah Rukh Khan, विद्या मालवाड़े और शिल्पा शुक्ला और नागरिका घाटगेंगे और चित्रसी, चित्रसी जैसे और बड़े स्टार आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। और दोस्तों बात करें इस फिल्म का संपादित अमिताभ शुक्ला ने इस फिल्म का संपादित किया गया था और इस फिल्म का संगीत सलीम सुलेमान द्वारा दिया गया था, जो संगीत काफी सुपर डुपर साबित हुई थी। और चक दे इंडिया मूवी का यशराज फिल्म्स द्वारा उत्पादित किया गया था और यशराज फिल्म्स द्वारा वितरित किया गया था। 10 अगस्त 2007 में रिलीज हुई चक दे इंडिया मूवी का समय सीमा एक से उनचास मिनट की बनाई गई थी और भारत में रिलीज किया गया था और हिंदी भाषा में बनाया गया था। दोस्तों अब बात करें इस फिल्म की budget in box office collection के बारे में। इस फिल्म को बनाने में दूसरे मिलियन की दूसरे मिलियन 2020 में 2020 में 500 मिलियन यूएस यानी 6.7 मिलियन के बराबर बजट लगा था और इस फिल्म का कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1.9 मिलियन 2020 में 2020 में 2.8 मिलियन यूएस 37 मिलियन के बराबर ये कलेक्शन किया था और ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चक दे इंडिया चक दे इंडिया सीमित आमीना द्वारा निर्देशित और आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्देशित एक निर्मित 2007 की भारतीय हिंदी भाषा की रिपोर्ट फिल्म है।
जिसमें जिसमें जयदीप साहनी द्वारा लिखित और एक स्क्रिप्ट राब मिलर द्वारा कोरियोग्राफर किए गए हैं। खेल के दृश्य और संगीत है सलीम सुलेमान द्वारा। यह भारत की महिला राष्ट्रीय फील्ड हॉकी टीम के बारे में एक काल्पनिक कहानी बताती है, जो 2002 में, जो 2002 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम की जीत से प्रेरित थी। फिल्म में Shah Rukh Khan भारतीय पुष्ट, भारतीय पुरुष राष्ट्रीय फील्ड हॉकी टीम के पूर्व कप्तान कबीर खान के रूप में है और पाकिस्तान में एक विश्व, एक विनाशकारी नुकसान के बाद खान को उस उस खेल से बहिष्कृत कर दिया जाता है, जिस पर उसे और उसकी मां को नाराज पड़ोसियों द्वारा परिवार के घर से निकाल दिया जाता है और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फिल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फिल्म 109 करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफिस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया। इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को Academy of Motion Picture Arts and Sciences Sciences ने अपनी मार अपनी मार्गरेट मार्गरेट हेरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फिल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फिल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फिल्म समारोह के हिस्से के रूप में था।
भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेश लय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा। और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए, हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु, सहानुभूति के कारण खेल को फेंक, फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है। और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का, अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ़ करना है। उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहते हैं और शुरुआत में देहांत होने का, देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह, बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है। खान ने रेड, खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है।
फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्म फेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता है जिन्होंने फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने कैरियर अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार भी, वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार, विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे। खान ने अपने कैरियर की अपने कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने।
और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को, व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अजीज मिर्जा द्वारा निर्देशित था और उसी ही वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेजी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फिल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फिल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फिल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट सबसे सफल हिट बड़ी फिल्म में से एक मानी जाती है और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फिल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस उनकी सारी फिल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की यश चोपड़ा की फिल्म दिल तो पागल है में सुभाष घाई की सुभाष घाई की परदेश और अजीज मिर्जा की यस बॉस जैसी फिल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा। और उन्नीस सौ वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फिल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फिल्म मणि रतन की फिल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फिल्म फिल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ मिली और यह फिल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फिल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली और इस फिल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फिल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला।
उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष, उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अजीज मिर्जा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म, अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने, जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमा और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्रासी चित्रासी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है। और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों, बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला। शिल्पा शुक्ला भी हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और वह व्यक्तिगत जीवन दिल में शिल्पा दिलपा शुक्ला ने अमिता अमिता थिएटर ग्रुप के साथ अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की। और ये भी चक दे इंडिया मूवी में अपना ज़बरदस्त अपना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ दिखाई दिए हैं, जो काफ़ी अच्छा लग रही है। और दोस्तों, बात करें सागरिक और सागरिका घाट के, सागरिका घाट के अभिनेत्री भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री है और एक मॉडल और फ़िल्म अभिनेत्री है, जिन्होंने 2007 में चक दे इंडिया में प्रति प्रति सम, प्रति सबरावल सबरावाल की भूमिका के साथ अपनी शुरुआत की थी और 2015 में इन्होंने डर कै, डर फैक्टर की, डर फैक्टर में एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया और फाइनल में बने और वह एक राष्ट्रीय स्तर पर एथली एथलीट है और राग और सागरिका सागरिका का जन्म महाराष्ट्र में कोल्हापुर में विजय सिंह घाट और उर्मिला घाट घाटगे से घाटगे से घर हुआ था और जहां वह आठ वर्ष की युवक तक रही थी और उसके बाद वह मैं और उसके बाद वो मैं कॉलेज में गर्ल्स स्कूल में पढ़ने के लिए राजस्थान अजमेर चली गई।
वह कोल्हापुर से साहू वह कोल्हापुर से साहू महा महाराज में महाराज के माध्यम से भारत के भारत के पूर्व शाही घर से संबंधित है और उसके पति काज उसके पिता काजल कागल कागल के पूर्व शाही परिवार और उनकी दादी सीता सीता राजे घाट इंदौर के इंदौर के और तुकोजी तुकोजी राव हो तुकोजी राव होलकर की बेटी है। उनका एक भाई है और वह एक राष्ट्रीय स्तर की हॉकी खिलाड़ी है। 2007 में 2007 में इनके इन्हें फिल्म इनके फिल्म चक दे इंडिया में भारतीय महिला राष्ट्रीय हॉकी टीम के एक काल्पनिक सदस्य प्रतीश बाब सब सवाल सब वाल की चित्रित किया है और वह फ्लै वह फैशन पत्रिकाओं को विभिन्न फैशन शो में दिखाई दी है। 2009 में 2009 में फिल्म फॉक्स से फिल्म फॉक्स के रूप में उभरसी है और मथुरा में दिखाई दिए। बाद में उनके उनके बाद में उन उसने माली नाम की इमली हम या हम या क्या हम या कमाया की कमाया की चरित्रित किया गया है। शाहरुख खान की फिल्म शाहरुख खान की film Chak De India Chak De India हाल ही में एक बार फिर बहुत ही याद याद किया गया है और टोक्यो टोक्यो ओलंपिक के ऑस्ट्रेलिया की हॉकी टीम को जब भारतीय महिला जब भारतीय महिला हॉकी टीम ने सिक्का सिक्का सा दी तो एक बार फिर सबको कबीर खान का याद आए याद आ गए और 10 अगस्त 2007 को 10 अगस्त 2007 को रिलीज हुई इस फिल्म में जिस तरह से शाहरुख खान ने फिल्म को बिखरी हुई महिला हॉकी टीम को एकजुट किया और कुछ कुछ वैसा ही करिश्मा इंडिया हॉकी टीम को लड़की इंडिया हॉकी टीम की लड़कियों ने टोक्यो के टोक्यो के मैदान पर दिखाया था। हालांकि फिल्म की कहानी की तरह कहानी की तरह टीम विजयी होकर संदेश से संदेश से नहीं लौट लौटी और लेकिन अपने शानदार परफॉर्मेंस से देश देशवासियों के लिए विजय से विजय से एक कम कम भी नहीं रही और जबकि हॉकी टीम की लड़कियों गोल गोल दाग की रही थी और तो उस समय लड़ उस समय इंडिया में सोशल मीडिया पर चक दे इंडिया ट्रेंड कर रहा था। इससे इससे बड़ी सफलता किसी टीम भी क्या हो सकती है और कबीर की तरह कोच कोच शोट मनोरंजक भी बधाई बटोर रहे थे। शाहरुख खान की फिल्म शाहरुख खान की film Chak De India sports drama film Chak De India को रिलीज हुए आज से 18 साल पूरे कर लिए हैं।
Shah Rukh Khan की फ़िल्म चक दे इंडिया आज से 15 साल पूरे कर लिए हैं। साल 2007 में आई फ़िल्म, ये फ़िल्म उस वर्ष की सबसे सफल फ़िल्मों में, सबसे सफल फ़िल्मों में शामिल थी और आज भी लोग को इस फ़िल्म से उस तरह से जुड़े हुए। 2020 में 2020 में 2.8 मिलियन यूएस सैंतीस मिलियन के बराबर ये कलेक्शन किया था और ये फ़िल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चक दे इंडिया चक दे इंडिया सीमित आमीना द्वारा निर्देशित और आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्देशित एक निर्मित 2007 की भारतीय हिंदी भाषा की रिपोर्ट फ़िल्म है, जिसमें जिसमें जयदीप साहनी द्वारा लिखित और एक स्क्रिप्ट राब मिलर द्वारा कोरियोग्राफर किए गए हैं। खेल के दृश्य और संगीत है सलीम सुलेमान द्वारा। यह भारत की महिला राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के बारे में एक काल्पनिक कहानी बताती है, जो 2002 में, जो 2002 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम की जीत से प्रेरित थी। फ़िल्म में शाहरुख खान भारतीय पुष्ट, भारतीय पुरुष राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के पूर्व कप्तान कबीर खान के रूप में है और पाकिस्तान में एक विश्व, एक विनाशकारी नुकसान के बाद खान को उस उस खेल से बहिष्कृत कर दिया जाता है, जिस पर उसे और उसकी मां को नाराज़ पड़ोसियों द्वारा परिवार के घर से निकाल दिया जाता है और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फ़िल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फ़िल्म 109 करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया। इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को Academy of Motion Picture Arts and Sciences Sciences ने अपनी मार अपनी मार्गरेट मार्गरेट हेरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फ़िल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया।
तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फ़िल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फ़िल्म समारोह के हिस्से के रूप में था। भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेश लय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा। और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए, हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु, सहानुभूति के कारण खेल को फेंक, फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है। और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ करना है। उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहते हैं और शुरुआत में देहांत होने का, देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है।
खान ने रेड खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है। फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने कैरियर अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में ही शामिल है। वो कई प्रकार भी, वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार, विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे।
खान ने अपने कैरियर की अपनी कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को, व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अजीज मिर्जा द्वारा निर्देशित था और उसी वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेज़ी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फ़िल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फ़िल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फ़िल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट, सबसे सफल हिट बड़ी फ़िल्म में से एक मानी जाती है और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों, यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फ़िल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के, उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस, उनकी सारी फ़िल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की, यश चोपड़ा की फ़िल्म दिल तो पागल है में सुभाष घई की सुभाष घई की परदेश और अजीज मिर्ज़ा की यस बॉस जैसी फ़िल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा। और उन्नीस से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट, सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फ़िल्म, मणि रतन की फ़िल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फ़िल्म फ़िल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ़ मिली और यह फ़िल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फ़िल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली। और इस फ़िल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फ़िल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला। उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष, उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अजीज मिर्ज़ा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म, अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की। और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने, जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमा और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्रासी चित्रासी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है। और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों, बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला। शिल्पा शुक्ला भी हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और वह व्यक्तिगत जीवन दिल में शिल्पा दिल्पा शुक्ला ने अमिता अमिता थिएटर ग्रुप के साथ अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की। और ये भी चक दे इंडिया मूवी में अपना ज़बरदस्त अपना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ दिखाई दिए हैं, जो काफ़ी अच्छा लग रही है। और दोस्तों, बात करें सागरिक और सागरिका घाट के, सागरिका घाट के अभिनेत्री भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री है और एक मॉडल और फ़िल्म अभिनेत्री है, जिन्होंने 2007 में चक दे इंडिया में प्रति प्रति सम, प्रति सबरावल सबरावाल की भूमिका के साथ अपनी शुरुआत की थी और 2015 में इन्होंने डर के, डर फैक्टर की, डर फैक्टर में एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया और फाइनल में बने और वह एक राष्ट्रीय स्तर पर एथली एथलीट है और राग और सागरिका सागरिका का जन्म महाराष्ट्र में कोल्हापुर में विजय सिंह घाट और उर्मिला घाट घाटगे से हु घाटगे से घर हुआ था और जहां वह आठ वर्ष की युवक तक रही थी और उसके बाद वह मेया और उसके बाद वो मेयो कॉलेज में गर्ल्स स्कूल में पढ़ने के लिए राजस्थान अजमेर चली गई। वह कोल्हापुर से साहू वो कोल्हापुर से साहू महा महाराज में महाराज के माध्यम से भारत के भारत के पूर्व शाही घर से संबंधित है और उसके पति काज उसके पिता काजल कागल कागल के पूर्व शाही परिवार और उनकी दादी सीतार सीतार राजे घाट इंदौर के इंदौर के और तुकोजी तुकोजी राव हो तुकोजी राव होलकर की बेटी है। उनका एक भाई है और वह एक राष्ट्रीय स्तर की हॉकी खिलाड़ी है। 2007 में 2007 में इनके, इन्हें फ़िल्म, इनके फ़िल्म चक दे इंडिया में भारतीय महिला राष्ट्रीय हॉकी टीम के एक काल्पनिक सदस्य प्रति सब सवाल सब वाल की चित्रित किया है और वह फ्लै वह फ़ैशन पत्रिकाओं को विभिन्न फ़ैशन शो में दिखाई दी है। 2009 में 2009 में फ़िल्म फॉक्स से, फ़िल्म फॉक्स के रूप में उर्वशी है और मथुरा में दिखाई दिए। बाद में उनके उनके, बाद में उन, उसने माली नाम की इमली हम या हम या क्या, हम या कमाया की कमाया की चरित्रित किया गया है। शाहरुख खान की फ़िल्म, शाहरुख खान की film Chak De India, Chak De India हाल ही में एक बार फिर बहुत ही याद याद किया गया है और टोक्यो टोक्यो ओलंपिक के ऑस्ट्रेलिया की हॉकी टीम को जब भारतीय महिला, जब भारतीय महिला हॉकी टीम ने सिक्का सिक्का दी तो एक बार फिर सबको कबीर खान का याद आए। याद आ गए और 10 अगस्त 2007 को 10 अगस्त 2007 को रिलीज़ हुई इस फ़िल्म में जिस तरह से शाहरुख खान ने फ़िल्म को बिखरी हुई महिला हॉकी टीम को एकजुट किया और कुछ कुछ वैसा ही करिश्मा इंडिया हॉकी टीम को लड़की, इंडिया हॉकी टीम की लड़कियों ने टोक्यो के टोक्यो के मैदान पर दिखाया था। हालाँकि फ़िल्म की कहानी की तरह कहानी की तरह टीम विजयी होकर संदेश से संदेश से नहीं लौट, लौटी और लेकिन अपने शानदार परफॉर्मेंस से देश, देशवासियों के लिए विजय से विजय से एक कम कम भी नहीं रही और जबकि हॉकी टीम की लड़कियों गोल गोल दाग की रही थी और तो उस समय लड़, उस समय इंडिया में सोशल मीडिया पर चक दे इंडिया ट्रेंड कर रहा था।
इससे इससे बड़ी सफलता किसी टीम भी क्या हो सकती है। में दूसरे मिलियन की, दूसरे मिलियन 2020 में 2020 में 500 मिलियन यूएस यानी 6.7 मिलियन के बराबर बजट लगा था और इस फ़िल्म का कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1.9 मिलियन 2020 में 2020 में 2.8 मिलियन यूएस सैंतीस मिलियन के बराबर ये कलेक्शन किया था और ये फ़िल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चक दे इंडिया चक दे इंडिया सीमित आमीना द्वारा निर्देशित और आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्देशित एक निर्मित 2007 की भारतीय हिंदी भाषा की रिपोर्ट फ़िल्म है, जिसमें जिसमें जयदीप सहनी द्वारा लिखित और एक स्क्रिप्ट राब मिलर द्वारा कोरियोग्राफर किए गए हैं। खेल के दृश्य और संगीत है सलीम सुलेमान द्वारा। यह भारत की महिला राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के बारे में एक काल्पनिक कहानी बताती है, जो 2002 में, जो 2002 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम की जीत से प्रेरित थी। फ़िल्म में शाहरुख खान भारतीय पुष्ट, भारतीय पुरुष राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के पूर्व कप्तान कबीर खान के रूप में है और पाकिस्तान में एक विश्व, एक विनाशकारी नुकसान के बाद खान को उस उस खेल से बहिष्कृत कर दिया जाता है, जिस पर उसे और उसकी मां को नाराज़ पड़ोसियों द्वारा परिवार के घर से निकाल दिया जाता है और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फ़िल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फ़िल्म 109 करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया। इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को academy of motion picture arts and sciences साइंसेज ने अपनी मार अपनी मार्गरेट मार्गरेट हेरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फ़िल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया। तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर, चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फ़िल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फ़िल्म समारोह के हिस्से के रूप में था। भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेश लय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा। और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु, सहानुभूति के कारण खेल को फेंक, फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है। और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ करना है।
उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहता है और शुरुआत में देहांत होने का, देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह, बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है। खान ने रेड, खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है। फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने कैरियर अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में ही शामिल है। वो कई प्रकार भी, वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार, विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा।
इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे। खान ने अपने कैरियर की अपनी कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अजीज मिर्जा द्वारा निर्देशित था और उसी वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेज़ी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फ़िल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फ़िल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फ़िल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट सबसे सफल हिट बड़ी फ़िल्म में से एक मानी जाती है और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फ़िल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस उनकी सारी फ़िल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की यश चोपड़ा की फ़िल्म दिल तो पागल है में सुभाष घई की सुभाष घई की परदेश और अजीज मिर्ज़ा की यस बॉस जैसी फ़िल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा।
और उन्नीस से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फ़िल्म मणि रतन की फ़िल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फ़िल्म फ़िल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ़ मिली और यह फ़िल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फ़िल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली। और इस फ़िल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फ़िल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला। उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष, उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अज़ीज़ मिर्ज़ा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म, अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की। और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमा और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्राशी चित्राशी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है। और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों, बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला। शिल्पा शुक्ला भी हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और वह व्यक्तिगत जीवन दिल में शिल्पा दिलपा शुक्ला ने अमिता अमिता थिएटर ग्रुप के साथ अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की।
और ये भी चक दे इंडिया मूवी में अपना ज़बरदस्त अपना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ दिखाई दिए हैं, जो काफ़ी अच्छा लग रही है। और दोस्तों, बात करें सागरिक और सागरिका घाट के, सागरिका घाट के अभिनेत्री भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री है और एक मॉडल और फ़िल्म अभिनेत्री है, जिन्होंने 2007 में चक दे इंडिया में प्रति प्रति सम प्रति सबरावल सबरावाल की भूमिका के साथ अपनी शुरुआत की थी और 2015 में इन्होंने डर के, डर फैक्टर की, डर फैक्टर में एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया और फाइनल में बने और वह एक राष्ट्रीय स्तर पर एथली एथलीट है और राग और सागरिका सागरिका का जन्म महाराष्ट्र में कोल्हापुर में विजय सिंह घाट और उर्मिला घाटगे से घाटगे से घर हुआ था और जहां वह आठ वर्ष की युवक तक रही थी और उसके बाद वह मेया और उसके बाद वो मे कॉलेज में गर्ल्स स्कूल में पढ़ने के लिए राजस्थान अजमेर चली गई। वह कोल्हापुर से साहू वो कोल्हापुर से साहू महा महाराज में महाराज के माध्यम से भारत के भारत के पूर्व शाही घर से संबंधित है और उसके पति काज उसके पिता काजल कागल कागल के पूर्व शाही परिवार और उनकी दादी सीतार सीता राजे घाट इंदौर के इंदौर के और तुकोजी तुकोजी राव हो तुकोजी राव होलकर की बेटी है। उनका एक भाई है और वह एक राष्ट्रीय स्तर की हॉकी खिलाड़ी है। 2007 में 2007 में इनके, इन्हें फ़िल्म, इनके फ़िल्म चक दे इंडिया में भारतीय महिला राष्ट्रीय हॉकी टीम के एक काल्पनिक सदस्य प्रति सब सवाल सब वाल की चित्रित किया है और वह फ्लै वह फ़ैशन पत्रिकाओं को विभिन्न फ़ैशन शो में दिखाई दी है। 2009 में 2009 में फ़िल्म फॉक्स से, फ़िल्म फॉक्स के रूप में उर्वशी है और मथुरा में दिखाई दिए। बाद में उनके उनके, बाद में उन, उसने माली नाम की इमली हम या हम या क्या, हम या कामाया की कमाया की शुक्ला और नागरिका घाटगेंगे और चित्रसी चित्रसी जैसे और बड़े स्टार आपको इस फ़िल्म में देखने को मिलेंगे।
और दोस्तों, बात करें इस फ़िल्म का संपादित अमिताभ शुक्ला ने इस फ़िल्म का संपादित किया गया था और इस फ़िल्म का संगीत सलीम सुलेमान द्वारा दिया गया था, जो संगीत काफ़ी सुपर डुपर साबित हुई थी। और चक दे इंडिया मूवी का यशराज फिल्म्स द्वारा उत्पादित किया गया था और यशराज फिल्म्स द्वारा वितरित किया गया था। 10 अगस्त 2007 में रिलीज़ हुई चक दे इंडिया मूवी का समय सीमा एक से उनचास मिनट की बनाई गई थी और भारत में रिलीज़ किया गया था और हिंदी भाषा में बनाया गया था। दोस्तों, अब बात करें इस फ़िल्म की budget in box office collection के बारे में। इस फ़िल्म को बनाने में दूसरे मिलियन की, दूसरे मिलियन 2020 में 2020 में 500 मिलियन यूएस यानी 6.7 मिलियन के बराबर बजट लगा था और इस फ़िल्म का कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1.9 मिलियन 2020 में 2020 में 2.8 मिलियन यूएस सैंतीस मिलियन के बराबर ये कलेक्शन किया था और ये फ़िल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चक दे इंडिया चक दे इंडिया सीमित आमीना द्वारा निर्देशित और आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्देशित एक निर्मित 2007 की भारतीय हिंदी भाषा की रिपोर्ट फ़िल्म है, जिसमें जिसमें जयदीप साहनी द्वारा लिखित और एक स्क्रिप्ट राब मिलर द्वारा कोरियोग्राफर किए गए हैं। खेल के दृश्य और संगीत है सलीम सुलेमान द्वारा। यह भारत की महिला राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के बारे में एक काल्पनिक कहानी बताती है, जो 2002 में, जो 2002 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम की जीत से प्रेरित थी। फ़िल्म में शाहरुख खान भारतीय पुष्ट, भारतीय पुरुष राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के पूर्व कप्तान कबीर खान के रूप में है और पाकिस्तान में एक विश्व, एक विनाशकारी नुकसान के बाद खान को उस उस खेल से बहिष्कृत कर दिया जाता है, जिस पर उसे और उसकी मां को नाराज़ पड़ोसियों द्वारा परिवार के घर से निकाल दिया जाता है और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फ़िल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फ़िल्म एक से नौ करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया।
इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को Academy of Motion Picture Arts and Sciences Sciences ने अपनी मार अपनी मार्गरेट मार्गरेट हैरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फ़िल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया। तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फ़िल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फ़िल्म समारोह के हिस्से के रूप में था। भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेश लय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा। और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए, हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु, सहानुभूति के कारण खेल को फेंक, फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है।
और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ करना है। उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहते हैं और शुरुआत में देहांत होने का देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है। खान ने रेड खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है। फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता है जिन्होंने फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने कैरियर अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में ही शामिल है। वो कई प्रकार भी वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया, जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे। खान ने अपने कैरियर की अपनी कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अज़ीज़ मिर्ज़ा द्वारा निर्देशित था और उसी वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेज़ी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फ़िल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फ़िल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फ़िल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट सबसे सफल हिट बड़ी फ़िल्म में से एक मानी जाती है और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फ़िल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ।
उन्नीस सौ छियानवे के उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस, उनकी सारी फ़िल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की, यश चोपड़ा की फ़िल्म दिल तो पागल है में सुभाष घई की सुभाष घई की परदेश और अजीज मिर्ज़ा की यस बॉस जैसी फ़िल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा। और उन्नीस से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फ़िल्म मणि रतन की फ़िल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फ़िल्म फ़िल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ़ मिली और यह फ़िल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फ़िल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली और इस फ़िल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फ़िल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला। उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अजीज मिर्ज़ा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमा और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्राशी चित्राशी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है।
और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला। शिल्पा शुक्ला भी हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और वह व्यक्तिगत जीवन दिल में शिल्पा दिलपा शुक्ला ने अमिता अमिता थिएटर ग्रुप के साथ अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की। और ये भी चक दे इंडिया मूवी में अपना ज़बरदस्त अपना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ दिखाई दिए हैं, जो काफ़ी अच्छा लग रही है। और दोस्तों बात करें सागरिक और सागरिका घाट के, सागरिका घाट के अभिनेत्री भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री है और एक मॉडल और फ़िल्म अभिनेत्री है, जिन्होंने 2007 में चक दे इंडिया में प्रति प्रति सम प्रति सबरावल सबरावाल की भूमिका के साथ अपनी शुरुआत की थी और 2015 में इन्होंने डर कै, डर फैक्टर की, डर फैक्टर में एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया और फाइनल में बने और वह एक राष्ट्रीय स्तर पर एथली एथलीट है और राग और सागरिका सागरिका का जन्म महाराष्ट्र में कोल्हापुर में विजय सिंह घाट और उर्मिला घाट घाटगे से घाटगे से घर हुआ था और जहां वह आठ वर्ष की युवक तक रही थी और उसके बाद वह मेया और उसके बाद वो मे कॉलेज में गर्ल्स स्कूल में पढ़ने के लिए राजस्थान अजमेर चली गई। वह कोल्हापुर से साहू वो कोल्हापुर से साहू महा महाराज में महाराज के माध्यम से भारत के भारत के पूर्व शाही घर से संबंधित है और उसके पति काज उसके पिता काजल कागल कागल के पूर्व शाही परिवार और उनकी दादी सीतार सीता राजे घाट इंदौर के इंदौर के और तुकोजी तुकोजी राव हो तुकोजी राव कोहलकर की बेटी है। उनका एक भाई है और वह एक राष्ट्रीय स्तर की हॉकी खिलाड़ी है। 2007 में 2007 में इनके, इन्हें फ़िल्म, इनके फ़िल्म चक दे इंडिया में भारतीय महिला राष्ट्रीय हॉकी टीम के एक काल्पनिक सदस्य प्रति सब सवाल सब वाल की चित्रित किया है और वह फिल्म्स द्वारा उत्पादित किया गया था और यशराज फिल्म्स द्वारा वितरित किया गया था। 10 अगस्त 2007 में रिलीज़ हुई चक दे इंडिया मूवी का समय सीमा एक से उनचास मिनट की बनाई गई थी और भारत में रिलीज़ किया गया था और हिंदी भाषा में बनाया गया था। दोस्तों, अब बात करें इस फ़िल्म की budget in box office collection के बारे में। इस फ़िल्म को बनाने में दूसरे मिलियन की, दूसरे मिलियन 2020 में 2020 में 500 मिलियन यूएस यानी 6.7 मिलियन के बराबर बजट लगा था और इस फ़िल्म का कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन नाइन मिलियन 2020 में 2020 में 2.8 मिलियन यूएस सैंतीस मिलियन के बराबर ये कलेक्शन किया था और ये फ़िल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। Chakde India Chakde India Shimit Amin द्वारा निर्देशित और आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्देशित एक निर्मित 2007 की भारतीय हिंदी भाषा की रिपोर्ट फ़िल्म है, जिसमें जिसमें जयदीप साहनी द्वारा लिखित और एक स्क्रिप्ट राब मिलर द्वारा कोरियोग्राफर किए गए हैं। खेल के दृश्य और संगीत है सलीम सुलेमान द्वारा। यह भारत की महिला राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के बारे में एक काल्पनिक कहानी बताती है, जो 2002 में, जो 2002 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम की जीत से प्रेरित थी। फ़िल्म में शाहरुख खान भारतीय पुष्ट, भारतीय पुरुष राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के पूर्व कप्तान कबीर खान के रूप में है और पाकिस्तान में एक विश्व, एक विनाशकारी नुकसान के बाद खान को उस उस खेल से बहिष्कृत कर दिया जाता है, जिस पर उसे और उसकी मां को नाराज़ पड़ोसियों द्वारा परिवार के घर से निकाल दिया जाता है और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फ़िल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फ़िल्म एक से नौ करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया। इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को Academy of Motion Picture Arts and Sciences Sciences ने अपनी मार अपनी मार्गरेट मार्गरेट हेरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फ़िल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया।
तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फ़िल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फ़िल्म समारोह के हिस्से के रूप में था। भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेश लय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा। और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए, हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु, सहानुभूति के कारण खेल को फेंक, फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है। और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का, अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ करना है। उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहता है और शुरुआत में देहांत होने का, देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है।
खान ने रेड खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है। फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्म फेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता है जिन्होंने फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने केर, अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार भी, वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार, विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे।
खान ने अपने कैरियर की अपने कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को, व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अजीज मिर्जा द्वारा निर्देशित था और उसी वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेजी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फ़िल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फ़िल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फ़िल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट, सबसे सफल हिट बड़ी फ़िल्म में से एक मानी जाती है और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों, यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फ़िल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के, उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस, उनकी सारी फ़िल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की, यश चोपड़ा की फ़िल्म दिल तो पागल है में सुभाष घाई की सुभाष घाई की परदेश और अजीज मिर्जा की यस बॉस जैसी फ़िल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा। और उन्नीस से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फ़िल्म मणि रतन की फ़िल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फ़िल्म फ़िल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ़ मिली और यह फ़िल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फ़िल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में, सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली। और इस फ़िल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फ़िल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला। उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष, उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अजीज मिर्जा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म, अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की। और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने, जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमा, और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्रासी चित्रासी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है। और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों, बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला शिल्पा शुक्ला भी हिंदी और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए। और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फ़िल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फ़िल्म 109 करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया। इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली।
चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को Academy of Motion Picture Arts and Sciences Sciences ने अपनी मार अपनी मार्गरेट मार्गरेट हेरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फ़िल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया। तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फ़िल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फ़िल्म समारोह के हिस्से के रूप में था। भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेश लय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा। और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए, हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु, सहानुभूति के कारण खेल को फेंक, फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है। और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ करना है।
उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहता है और शुरुआत में देहांत होने का, देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है। खान ने रेड, खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है। फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने कैरियर अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में ही शामिल है। वो कई प्रकार भी, वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार, विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा।
इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे। खान ने अपने कैरियर की अपनी कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अजीज मिर्जा द्वारा निर्देशित था और उसी ही वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेज़ी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फ़िल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फ़िल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फ़िल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट सबसे सफल हिट बड़ी फ़िल्म में से एक मानी जाती है और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फ़िल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस, उनकी सारी फ़िल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की, यश चोपड़ा की फ़िल्म दिल तो पागल है में सुभाष घई की सुभाष घई की परदेश और अजीज मिर्ज़ा की यस बॉस जैसी फ़िल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा।
और उन्नीस से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फ़िल्म मणि रतन की फ़िल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फ़िल्म फ़िल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ़ मिली और यह फ़िल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फ़िल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली। और इस फ़िल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फ़िल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला। उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष, उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अज़ीज़ मिर्ज़ा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म, अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की। और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमा और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्राशी चित्राशी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है। और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों, बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला। शिल्पा शुक्ला भी हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और वह व्यक्तिगत जीवन दिल में शिल्पा दिल्पा शुक्ला ने अमिता अमिता थिएटर ग्रुप के साथ अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की।
और ये भी चक दे इंडिया मूवी में अपना ज़बरदस्त अपना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ दिखाई दिए हैं, जो काफ़ी अच्छा लग रही है। और दोस्तों, बात करें सागरिक और सागरिका घाट के, सागरिका घाट के अभिनेत्री, भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री है और एक मॉडल और फ़िल्म अभिनेत्री है, जिन्होंने 2007 में चक दे इंडिया में प्रति प्रति सम प्रति सबरावल सबरावाल की भूमिका के साथ अपनी शुरुआत की थी और 2015 में इन्होंने डर कै, डर फैक्टर की, डर फैक्टर में एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया और फाइनल में बने और वह एक राष्ट्रीय स्तर पर एथली एथलीट है और राग और सागरिका सागरिका का जन्म महाराष्ट्र में कोल्हापुर में विजय सिंह घाट और उर्मिला घाट घाटगे से घाटगे से घर हुआ था और जहां वह आठ वर्ष की युवक तक रही थी और उसके बाद वह मेया और उसके बाद वो मे कॉलेज में गर्ल्स स्कूल में पढ़ने के लिए राजस्थान अजमेर चली गई। वह कोल्हापुर से साहू वो कोल्हापुर से साहू महा महाराज में महाराज के माध्यम से भारत के भारत के पूर्व शाही घर से संबंधित है और उसके पति काज उसके पिता काजल कागल कागल के पूर्व शाही परिवार और उनकी दादी सीतार सीता राजे घाट इंदौर के इंदौर के और तुकोजी तुकोजी राव हो तुकोजी राव होलकर की बेटी है। उनका एक भाई है और वह एक राष्ट्रीय स्तर की हॉकी खिलाड़ी है। 2007 में 2007 में इनके इन्हें फ़िल्म इनके फ़िल्म चक दे इंडिया में भारतीय महिला राष्ट्रीय हॉकी टीम के एक काल्पनिक सदस्य प्रति सब सवाल सब वाल की चित्रित किया है और वह फ्लै वह फ़ैशन पत्रिकाओं को विभिन्न फ़ैशन शो में दिखाई दी है। 2000 जो 2002 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम की जीत से प्रेरित थी। फ़िल्म में शाहरुख खान भारतीय पुष्ट भारतीय पुरुष राष्ट्रीय फ़ील्ड हॉकी टीम के पूर्व कप्तान कबीर खान के रूप में है और पाकिस्तान में एक विश्व एक विनाशकारी नुकसान के बाद खान को उस उस खेल से बहिष्कृत कर दिया जाता है, जिस पर उसे और उसकी मां को नाराज़ पड़ोसियों द्वारा परिवार के घर से निकाल दिया जाता है और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए।
और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फ़िल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फ़िल्म एक से नौ करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया। इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को Academy of Motion Picture Arts and Sciences Sciences ने अपनी मार अपनी मार्गरेट मार्गरेट हेरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फ़िल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया। तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर, चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फ़िल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फ़िल्म समारोह के हिस्से के रूप में था। भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेशालय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा।
और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु सहानुभूति के कारण खेल को फेंक फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है। और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ करना है। उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहते हैं और शुरुआत में देहांत होने का देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है। खान ने रेड खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है। फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने कैरियर अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा।
इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में ही शामिल है। वो कई प्रकार भी, वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार, विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया, जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे। खान ने अपने करियर की अपनी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अज़ीज़ मिर्ज़ा द्वारा निर्देशित था और उसी वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेज़ी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फ़िल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फ़िल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फ़िल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट, सबसे सफल हिट बड़ी फ़िल्म में से एक मानी जाती है और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों, यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फ़िल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के, उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस, उनकी सारी फ़िल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की, यश चोपड़ा की फ़िल्म दिल तो पागल है में सुभाष घई की सुभाष घई की परदेश और अजीज मिर्ज़ा की यस बॉस जैसी फ़िल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा। और उन्नीस से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट, सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फ़िल्म मणि रतन की फ़िल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फ़िल्म फ़िल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ़ मिली और यह फ़िल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फ़िल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली और इस फ़िल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फ़िल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला। उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष, उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अजीज मिर्ज़ा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म, अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमाल और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्रासी चित्रासी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है। और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों, बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला। शिल्पा शुक्ला भी हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और वह व्यक्तिगत जीवन दिल में शिल्पा दिलपा शुक्ला ने अमिता अमिता थिएटर ग्रुप के साथ अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की। और ये भी चक दे इंडिया मूवी में अपना ज़बरदस्त अपना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ दिखाई दिए हैं, जो काफ़ी अच्छा लग रही है। और दोस्तों, बात करें सागरिक और सागरिका घाट के, सागरिका घाट के अभिनेत्री भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री है और एक मॉडल और फ़िल्म अभिनेत्री है, जिन्होंने 2007 में चक दे इंडिया में प्रति प्रति सम, प्रति सबरावल सबरावाल की भूमिका के साथ अपनी शुरुआत की थी और 2015 में इन्होंने डर के, डर फैक्टर की, डर फैक्टर में एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया और फाइनल में बने और वह एक राष्ट्रीय स्तर पर एथली एथलीट है और राग और सागरिका सागरिका का जन्म महाराष्ट्र में कोल्हापुर में विजय सिंह घाट और उर्मिला घाटगे से घाटगे से घर हुआ था और जहां वह आठ वर्ष की युवक तक रही थी और उसके बाद वह मेया और उसके बाद वो मे कॉलेज में गर्ल्स स्कूल में पढ़ने के लिए राजस्थान अजमेर चली गई। वह कोल्हापुर से साहू वह कोल्हापुर से साहू महा महाराज में महाराज के माध्यम से भारत के भारत के पूर्व शाही घर से संबंधित है और उसके पति काज उसके पिता काजल में एक काल्पनिक कहानी बताती है, जो 2002 में जो 2002 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम की जीत से प्रेरित थी। फ़िल्म में शाहरुख खान भारतीय पुष्ट भारतीय पुरुष राष्ट्रीय फील्ड हॉकी टीम के पूर्व कप्तान कबीर खान के रूप में है और पाकिस्तान में एक विश्व एक विनाशकारी नुकसान के बाद खान को उस उस खेल से बहिष्कृत कर दिया जाता है।
जिस पर उसे और उसकी मां को नाराज पड़ोसियों द्वारा परिवार के घर से निकाल दिया जाता है और सात साल बाद खुद को छुड़ाने के लिए खान भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बन गए। और अपने 16 16 विवादास्पद खिलाड़ियों को चैंपियन चैंपियनशिप यूनिट यूनिट के बदले बदले, बदलने का लक्ष्य रखा। यह फ़िल्म भारत के साठवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 10 अगस्त 2007 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई और 20 करोड़ के बजट पर बनी ये फ़िल्म एक से नौ करोड़ से अधिक की कमाई की, जिसे बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया द्वारा ब्लॉकबस्टर कर दिया गया। इसने निर्देशक पाठक कथा, निर्देशन पाठक कथा प्रदर्शन और नारीवादी नारीवादी विषय के लिए प्रशंसा के साथ इसे व्यापक आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। चक दे भारत ने कई पुरस्कार जीते और जिसमें संपूर्ण मनोरंजक प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल है। तीस अगस्त 2007 में एकेड तीस अगस्त 2007 को academy of motion picture arts and sciences sciences ने अपनी मार, अपनी मार्गरेट मार्गरेट हेरिक लाइब्रेरी में जगह के लिए अपनी अपनी फ़िल्म के लिए स्क्रिप्ट की एक प्रति का अनुरोध किया। जब अप्रैल 2008 में भारतीय हॉकी भारतीय हॉकी महासंघ महासंघ का पूर्व पूर्व पुनर्संगठन किया गया। तो पूर्व खिलाड़ी असलम शेर खान ने कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, कहा कि वह भारतीय हॉकी टीम, भारतीय हॉकी टीम में चकदे पर, चकदे प्रभाव पैदा करते हैं और फ़िल्म को 17 अगस्त 2016 को नई दिल्ली में प्रदर्शित किया गया था, जो कि सप्ताहांत भर चलने वाले स्वतंत्रता दिवस फ़िल्म समारोह के हिस्से के रूप में था। भारत के सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय फ़िल्म समारोह में दिनेश लय और रक्षा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से इस समारोह को प्रस्तुत किया गया। Chakde India Pakistan, Chakde India Pakistan और भारत के बीच हॉकी विश्व कप मैच के अंतिम मिनटों के दौरान दिल्ली में खुलता है, जिसमें पाकिस्तान 1.0 से आगे है और जब भारतीय टीम के कप्तान कबीर खान को फाउल किया जाता है तो वो पेंट तब वो पेंटनी पेंटली एस्ट्रो लेते हैं और उनका शॉट बॉस चुका गया है और जिसके, जिससे भारत में मैच हराना पड़ा।
और इसके तुरंत बाद मीडिया आउट मीडिया आउट आउटलेशन ने खास की खास की पाकिस्तानी कैप्टन से हाथ मिलाते हुए हाथ मिलाते हुए एक तस्वीर प्रसारित की। खेल के खेल के हाव भाव को गलत समझा जाता है और खान पर पाकिस्तान से प्रति सहानु सहानुभूति के कारण खेल को फेंक फेंकने का संदेह है। धार्मिक पूर्वाग्रह और उसे और उसकी माँ उसकी माँ को हर शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया जाता है। और सात साल बाद भारत के हॉकी संघ के प्रमुख श्री त्रिपाठी भारतीय महिला हॉकी टीम पर चर्चा करने के लिए field hockey and advocate Uttam Singh से मिलते हैं और त्रिपाठी को अनुसार अनुसार टीम का अनुसार टीम को कोई भविष्य नहीं है, क्योंकि महिलाओं के लिए एकमात्र दीर्घकालिक भूमिका खान बनना और साफ करना है। उत्तम उत्तम हालाँकि उसे बताता है कि कबीर खान टीम को कोच करना चाहता है और शुरुआत में देहांत होने का देहांत होने पर त्रिपाठी व्यवस्था के लिए सहमत हो जाते हैं। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता किंग खान यानी शाहरुख खान। शाहरुख खान जिन्होंने अक्सर शाहरुख खान के रूप में श्रेय दिया जाता है और अपन और औपचारिक रूप से एस आर के नाम से भी संदर्भित किया जाता है। एक भारतीय फ़िल्म अभिनेता है और अक्सर मीडिया में इन्हें बॉलीवुड का बादशाह बॉलीवुड का बादशाह किंग खान, रोमांस किंग और किंग ऑफ़ द बॉलीवुड नामों से पुरस्कार जाता है। खान ने रेड खान ने रोमांटिक नाटकों से लेकर एक्शन थ्रिलर जैसी शैलियों में बहत्तर हिंदी फ़िल्मों में अभिनय किया है। फ़िल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए उन्हें 30 नामांकनों में से 14 फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं और वो और वो और दिलीप कुमार की ऐसी दो अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार आठ बार जीता है। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उन्होंने उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया और 2020 में दुनिया के सबसे सबसे अमीर अभिनेता बन गए थे। शाहरुख खान की शाहरुख खान उपाधि ग्रहणों के कारण बाद में इन्हें अपने कैरियर अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी के रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और दो और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा।
इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इससे पश्चात उन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिकाएँ अदा की और जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में ही शामिल है। वो कई प्रकार भी, वो कई प्रकार की भूमिकाओं में देखे देखे हैं और वह विभिन्न प्रकार, विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में कार्य किया कार्य किया, जिनमें रोमांस फ़िल्म, हास्य फ़िल्म, खेल फ़िल्में और ऐतिहासिक ड्रामा फ़िल्म भी असमर्थ। अर्थशास्त्र में उपाधि ग्रहण करने के बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में रंगमंचों व कई टेलीविज़न धारावाहिकों से की और उन्नीस सौ बानवे में व्यापारिक दृष्टि से सफल फ़िल्म दीवाना से फ़िल्म क्षेत्र में कदम रखा। इस फ़िल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर प्रथम अभिनय पुरस्कार प्रदान किया गया और इसके पश्चात इन्होंने कई फ़िल्मों में नकारात्मक भूमिका अदा की, जिनमें डर उन्नीस सौ तिरानवे, बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे और अंजाम उन्नीस सौ चौरानवे में शामिल है। वो कई प्रकार की भूमिकाओं में दिखे गए हैं और वह विभिन्न विभिन्न प्रकार की फ़िल्मों में भी कार्य किए हैं। खान ने खान के माता पिता की पट खान के माता पिता पठान मूल के थे और उनके पिता ताज उनके पिता ताज खान और एक स्वतंत्र सेनानी थे जो और उनके माँ लतीफ़ा फातिमा मेजर जनरल शाहनवाज शाहनवाज के पुत्र थे। खान ने अपने करियर की अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में दूरदर्शन के धारावाहिक फौजी के प्रारंभ में किया और जिसमें उन्होंने कन्नडो अभिमन्यु राय की किरदार अदा की और उसके उपरांत उसके उपरांत उन्होंने और कई धारावाहिकों में अभिनय किया और जिनमें प्रमुख था उन्नीस सौ नवासी का सर्कस, जिसमें सर्कस का काम करने वाले व्यक्तियों को व्यक्तियों के जीवन का वर्णन किया गया था। और जो अज़ीज़ मिर्ज़ा द्वारा निर्देशित था और उसी वर्ष उन्होंने अरु उस उन्होंने अरुंधति राय द्वारा लिखित अंग्रेज़ी film in which and we guess it it do once में एक छोटा किरदार निभाया था। यह फ़िल्म दिल्ली विश्वविद्यालय में विद्यार्थी जीवन पर आधारित थी और अपने और अपने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने आदित्य चोपड़ा की पहली फ़िल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे में मुख्य भूमिका निभाई। यह फ़िल्म बॉलीवुड के ऐतिहासिक में सबसे सफल सबसे सफल हिट, सबसे सफल हिट बड़ी फ़िल्म में से एक मानी जाती है। और मुंबई के मुंबई के कुछ सिनेमा घरों में यह बारह सालों, यह बारह सालों चला, चल रही है और इस फ़िल्म के लिए उन्हें एक बार फिर फीमेल सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के, उन्नीस सौ छियानवे में उनके लिए एक एक निराशाजनक साल रहा क्योंकि उसमें उसमें उस, उनकी सारी फ़िल्में असफल रही और उन्नीस सौ संतानवे में उन्होंने यश चोपड़ा की, यश चोपड़ा की फ़िल्म दिल तो पागल है में सुभाष घई की सुभाष घई की परदेश और अजीज मिर्ज़ा की यस बॉस जैसी फ़िल्मों के साथ साथ सफलता के क्षेत्र में फिर कदम रखा। और उन्नीस से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में करण जौहर की करण जौहर की बतौर निर्देशित पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है उस साल की सबसे बड़ी हिट, सबसे बड़ी हिट घोषित हुई और खान को चौथी बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार हासिल हुआ। इसी साल उन्होंने मणि रतन की फ़िल्म मणि रतन की फ़िल्म दिल से दिल से में अपने अभिनय के लिए फ़िल्म फ़िल्म समीक्षकों से काफ़ी तारीफ़ मिली और यह फ़िल्म भारत के बाहर काफ़ी सरल रही। अगला वर्ष उनके लिए कुछ खास नहीं रहा और और लाभ और लाभकारी नहीं रहा क्योंकि उनकी एकमात्र फ़िल्म बादशाह का प्रदर्शन स्मर स्मरणीय नहीं रहा और वह औसत व्यापार व्यापार ही कर पाई और सन 2000 में सन 2000 में आदित्य चोपड़ा की मोहब्बतें में उनके कैरियर के, के उनके किरदार को समीक्षकों समीक्षकों से बहुत ही प्रशंसा मिली और इस फ़िल्म के लिए उन्हें अपना दूसरा फ़िल्म फिल्म फेयर फिल्म फेयर समीक्षकों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार मिला। उसी साल आई उनकी फ़िल्म जोश जोश भी हिट हुई और उस ही वर्ष, उसी वर्ष में खान ने जूही चावला और अजीज मिर्ज़ा के साथ मिलकर अपनी खुद को फ़िल्म, अपनी खुद को फ़िल्म निर्माण कंपनी ड्रीम अनलिमिटेड की स्थापना की और इस कंपनी की पहली फ़िल्म फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जिसमें खान और चावला ने जिसमें खान और चावला ने दोनों अभिनय किया। बॉक्स ऑफ़िस पे जादू बिखरने में असमर्थ रही और कमाल और कमल हसन की विवादग्रस्त विवादग्रस्त फ़िल्म हे राम में भी खान ने एक सहयोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें समीक्षकों ने सराहना किया और हालाँकि यह फ़िल्म यह फ़िल्म भी असफल श्रेणी में रही। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री चित्रासी चित्रासी रावत हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और इन्होंने इन्होंने चक दे इंडिया मूवी में अपना महत्वपूर्ण भूमिका के साथ दिखी है, जो फैंस को काफ़ी अच्छा लगा है और फैंस ने काफ़ी सराहना किया है। और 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 शाहरुख खान के साथ इनका जोड़ी भी ज़बरदस्त दिख रही है। और दोस्तों, बात करें अभिनेत्री शिल्पा शुक्ला। शिल्पा शुक्ला भी हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री है और वह व्यक्तिगत जीवन दिल में शिल्पा दिल्पा शुक्ला ने अमिता अमिता थिएटर ग्रुप के साथ अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की। और ये भी चक दे इंडिया मूवी में अपना ज़बरदस्त अपना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ दिखाई दिए हैं, जो काफ़ी अच्छा लग रही है। और दोस्तों, बात करें सागरिक और सागरिका घाट के, सागरिका घाट के अभिनेत्री भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री है और एक मॉडल और फ़िल्म अभिनेत्री है, जिन्होंने 2007 में चक दे इंडिया में प्रति प्रति सम, प्रति सबरावल सबरावाल की भूमिका के साथ अपनी शुरुआत की थी और 2015 में इन्होंने डर के, डर फैक्टर की, डर फैक्टर में एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया और फाइनल में बने और वह एक राष्ट्रीय स्तर पर एथली एथलीट है और राग और सागरिका सागरिका का जन्म महाराष्ट्र में कोल्हापुर में विजय सिंह घाट और उर्मिला घाट घाटगे से घाटगे से घर हुआ था और जहां वह आठ वर्ष की युवक तक रही थी और उसके बाद वह मेया और उसके बाद वो मे कॉलेज में गर्ल्स स्कूल में पढ़ने के लिए राजस्थान अजमेर चली गई। वह कोल्हापुर से साहू वह कोल्हापुर से साहू महा महाराज में महाराज के माध्यम से भारत के भारत के पूर्व शाही घर से संबंधित है और उसके पति काज उसके पिता काजल कागल कागल के पूर्व शाही परिवार और उनकी दादी सीता सीता राजे घाट इंदौर के इंदौर के और तुकोजी तुकोजी राव हो तुकोजी राव होलकर की बेटी है। उनका एक भाई है और वह एक राष्ट्रीय स्तर की हॉकी खिलाड़ी है।
2007 में 2007 में इनके, इन्हें फ़िल्म, इनके फ़िल्म चक दे इंडिया में भारतीय महिला राष्ट्रीय हॉकी टीम के एक काल्पनिक सदस्य प्रति सब सवाल, सब वाल की चित्रित किया है और वह फ्लै, वह फ़ैशन पत्रिकाओं को विभिन्न फ़ैशन शो में दिखाई दी है। 2009 में 2009 में फ़िल्म फॉक्स से, फ़िल्म फॉक्स के रूप में उभरसी है और मथुरा में दिखाई दिए। बाद में उनके उनके, बाद में उन, उसने माली नाम की इमली हम या हम या क्या, हम या कमाया की कमाया की चरित्रित किया गया है। शाहरुख खान की फ़िल्म, शाहरुख खान की फ़िल्म चक दे।